हेलो दोस्तों, GarnishWithRenu में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे भटूरे, लेकिन ये भटूरे हम बनाएंगे इंस्टेंट, मतलब क्विक, बिना यीस्ट के। कभी भी आपका मन किया तो फौरन इसे गूंदें और बना लीजिए। ज़्यादातर भटूरे के आटे को फर्मेंटेशन के लिए दो से तीन घंटों के लिए छोड़ना पड़ता है, पर हमें इतना इंतज़ार करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हम इसमें कुछ ऐसी चीज़ डालेंगे जिससे आप इसे इंस्टेंटली बना सकते हैं। बिना ऑयली बहुत ही बढ़िया फूलने वाले, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्प दिखने वाले भटूरे कभी भी आप बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए झटपट से इन्हें बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम्स मैदा। भटूरे को थोड़ा क्रिस्पी करने के लिए हमें चाहिए एक छोटा कप सूजी, एक छोटा कप दही, ये हमने घर का ताज़ा बना हुआ दही लिया है। और हमें चाहिए वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और वन टीस्पून इनो। साथ ही साथ इसमें हमने पहले ही वन टीस्पून नमक भी मिला दिया है। इनो डालने से गैस वगैरह भी नहीं होती और इसे डालने से ये इंस्टेंटली फर्मेंट भी हो जाता है। अब ये सब हमें अच्छे से मिक्स करना है। नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेकर इसका आटा लगा लेंगे, ना ज़्यादा टाइट ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। अच्छे से इसे मिक्स करते हुए आटा लगा लेंगे और करीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट देंगे और ढककर छोड़ देंगे। आटा अब हमारा बिल्कुल तैयार है, इसे हम ढककर छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद थोड़ा सा तेल लगाकर आटे को चिकना कर लेंगे। आटे को अच्छा चिकना कर लेंगे। अब आटा बिल्कुल तैयार है। तैयार आटे की अब हम लोई बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम आटे की लोइयां बनाकर रख लेंगे। थोड़ा सा तेल या सूखा मैदा लगाकर भटूरा बेलेंगे। आप अपनी इच्छा अनुसार गोल या लंबा भटूरा बेल सकते हैं। मैं यहाँ पर गोल भटूरे बेल रही हूँ। तेल को मैंने एक तरफ गरम करने के लिए रख दिया है। अब तैयार भटूरे को अच्छे गरम तेल में हम तलेंगे। तेल को पहले अच्छे से गरम कर लें और तभी इसमें भटूरा डालें। हल्के हाथ से दबाते हुए भटूरे के ऊपर तेल डालते जाएं। ये देखिए, भटूरा हमारा अच्छे से फूल गया है। बहुत ही बढ़िया भटूरा तैयार हो रहा है।
ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है, एकदम फ्लफी गुब्बारे की तरह हमारा बलून बलून जैसा भटूरा बना है। ये भटूरे बिल्कुल भी ऑयली नहीं लगेंगे और हल्के रहेंगे। इसी तरह से हम सारे भटूरे तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे फूले फूले अंदर से नरम मुलायम और ऊपर से क्रिस्प भटूरे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। इन्हें आप गर्मा गर्म छोलों के साथ सर्व करें और एंजॉय करें। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन भी क्लिक करें ताकि नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अपने फ्रेंड्स के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Stay tuned to GarnishWithRenu. Thanks for watching.